Hi everyone, welcome to my YouTube channel. मैं हूं Pooja Luthra और आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूं गेस what, जी हाँ, Mango Frooti बनाने की रेसिपी। ये Mango Frooti आप बहुत ही इजीली, बहुत ही आसान तरीके से अपने घर में बना सकते हो और अपने बच्चों को दे सकते हो। इसमें कोई प्रेजर्वेटिव नहीं है और बहुत ही टेस्टी होती है, बहुत ही juicy होती है, बहुत ही pulpy होती है। तो देर किस बात की, चलिए बनाते हैं।
इस Mango Frooti को बनाने के लिए मैंने लिए हैं दो बड़े साइज़ के Mangoes. अगर वेट की बात की जाए तो इनका वेट 650 ग्राम्स है और हमें चाहिए एक कच्चा आम। अब इन Mangoes को आपने पील करके काट लेना है। Mangoes जितने ripe होंगे, जितने पके हुए होंगे, उतना ही आपका फ्रूटी ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो ये देखिए, मैंने पील कर लिया है कच्चे आम को भी और पके हुए आम को भी और इनको छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। अब आप एक कुकर लीजिए और उसमें लगभग आधा ग्लास पानी डाल दीजिए और फिर इन Mangoes के टुकड़ों को भी उसमें डाल दीजिए। और अब हमें इन्हें 2 से 3 विसल आने तक पकाना है। ये देखिए, पूरी तरह से Mangoes पक चुके हैं। अब हम इसमें 150 ग्राम चीनी ऐड करेंगे और आधा ग्लास पानी और डालेंगे ताकि चीनी अच्छे से घुल जाए और 2 से 3 मिनट के लिए ढक कर पकाएंगे। आपको विसल नहीं लगानी है, सिर्फ ढक कर पकाना है। तो ये देखिए, चीनी अच्छे से घुल चुकी है। अब हम इसे छान लेंगे और ये जो छलनी के ऊपर पल्प है इसका ठंडा होने तक वेट करेंगे। फिर हम इसे मिक्सी में डालकर ग्राइंड करेंगे। तो मैंने इसे जार में शिफ्ट कर लिया है, ठंडा हो चुका है ये पूरी तरह से और ये मैंने ग्राइंड कर लिया है इसको, पल्प को। अब हम इसे फिर से छलनी से छानेंगे ताकि अगर कोई रेशा बचा है तो वो छलनी में रह जाए, हमारे ड्रिंक में रेशा ना आए। तो इस तरीके से इसे आप एक टेबलस्पून की हेल्प से अच्छे से दबाकर छान लीजिए। और ये देखिए, ये जो रेशा बच गया है इसको आप अलग कर लीजिए। अब आपने इस ड्रिंक में 2 ग्लास पानी और मिलाना है। मेरे को थिक पसंद है ये फ्रूटी, इसलिए मैं 2 ग्लास पानी ही ऐड कर रही हूँ। आप अगर थोड़ा थिन पीना चाहते हैं तो 3 से 4 ग्लास पानी भी ऐड कर सकते हैं। अब हम Mango Frooti को जग में शिफ्ट कर लेंगे और फ्रिज में थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो ये देखिए, हमारी Mango Frooti एकदम चिल्ड हो चुकी है और सर्व करने के लिए रेडी है। तो चलिए ग्लासेस में सर्व भी कर लेते हैं।
ये जो Mango Frooti है आपके बच्चे बहुत पसंद करने वाले हैं और वो आपसे कहेंगे कि बार बार बनाइए। और अगर एक बार आप इसे बनाते हैं तो ये पाँच से छः दिन तक फ्रिज में ख़राब नहीं होती है। बिलीव मी, अगर आप एक बार ये घर में बनाओगे तो मार्केट से मिलने वाली फ्रूटी और माज़ा को भूल जाओगे। इतना Tasty Drink है ये।
मैं इस Mango Frooti को आपको यहाँ से ही टेस्ट करा सकती, but believe me it is very tasty, very pulpy and very refreshing. तो इस गर्मियों में आप ये ड्रिंक घर पर ज़रूर बनाइए, फैमिली मेम्बर्स को पिलाइए, घर में आने वाले गेस्ट को पिलाइए और वाहवाही लूटिए। तो अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक के बटन पर हिट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और मैं आपसे मिलती हूँ एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care. Wow, it's very tasty, ज़रूर बनाइएगा। <laughs> बाय।